तो यह है अपना टोटो जिसे आपने पिछली वीडियो में भी देखा होगा और उस दिन के बाद से टोटो में बहुत सारे चेंजेस भी आ गए हैं जैसे कि अब मुझे इसे अपने हाथों से फीट नहीं कराना पड़ता क्योंकि अभी अपने हाँ पी अपना खाना खा लेता है और तो और यह कभी-कभी एक टांग पर खड़ा होकर तपस्य भी करने लगता है और इसकी गर्दन काफी फ्लेक्सिबल होने की वज़े से अपनी गर्दन को पूरा 360 दिग्री तक गुमा लेता है तो चलो अब इससे कुछ activities कराते हैं जैसे कि यह इस चूड़ी को अपनी नाम को सुनकर कैसे रियक्त करता है